Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं Chemical Stocks. देखिए स्पेशलिटी केमिकल, Chemical Stocks की जब भी बात आती है, एग्रो केमिकल, इस तरीके से एग्रो केमिकल में भी बहुत सारे सेगमेंट आ जाते हैं, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, तो ये सब केमिकल्स। तो इसलिए केमिकल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि wide area of application, wide area of application से मेरा मतलब यहाँ पे है कि अलग-अलग सेगमेंट में इसका यूज, अलग-अलग इंडस्ट्री में इसका यूज इस सेक्टर के स्टॉक्स को काफ़ी खास बनाता है। और आपने पास्ट में भी देखा होगा बहुत सारे मल्टी बैगर्स निकलते हैं इस पर्टिकुलर सेक्टर से। बहुत ज़बरदस्त रैलीज आपने देखी होंगी अलग-अलग तरीके के स्टॉक्स की, वो भी इस सेक्टर की। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, एक और स्टॉक को आज देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट, खास करके जब वीकेंड आता है और वीकेंड की एक्सरसाइज अगर आप ना करो तो मज़ा ही क्या है फिर। देखिए मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर बताऊं प्राइस एक्शन सीखने का, तो प्रैक्टिस। देखिए प्रैक्टिस करने में जब आप एंजॉय करने लग जाओगे, आपको अच्छा लगने लग जाएगा, फील सा होने लग जाएगा कि हाँ प्रैक्टिस कितनी ज़रूरी है, तो आपको यहाँ पे प्राइस एक्शन अच्छे से समझ में आएगा। कॉन्फिडेंस देखिए बहुत बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ आपको आपके कॉन्फिडेंस में दिखेगा जब आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हो, जब आप चीज़ों को मैं कहूँगा एग्जीक्यूट कर रहे हो, तो वो कॉन्फिडेंस लेवल तभी आएगा जब प्रैक्टिस होगी। और साथ में वीकेंड एक्सरसाइज और regular exercise, month end exercise बहुत इंपॉर्टेंट है। सारी चीज़ें आपको इन वीडियोज़ के माध्यम से समझा रखी है। अभी रिसेंटली हमने चर्चा करी थी शोभा लिमिटेड की, हमने चर्चा करी थी एफ एल इंडिया की लास्ट वीडियो में, और हमने चर्चा करी थी अमाइंस एंड प्लास्टिसाइजर की। अब हम जिस स्टॉक को समझने वाले हैं, देखने वाले हैं, आप खुद देखोगे और समझोगे, सीखोगे। तो देखिए अमाइंस एंड, ये देखिए एफ एल इंडिया का डेली प्राइस एक्शन को देखा था हमने, अमाइंस एंड प्लास्टिसाइजर का किस तरीके से वीकली करेक्शन रिजॉल्व हुआ, उसके बाद बढ़िया रैली आई उसको देखा, शोभा लिमिटेड को हमने देखा, समझने की कोशिश करी। और अब हम बात करेंगे आज की डेट में जिस स्टॉक की, उसका नाम है ज्वारी एग्रो केमिकल्स। छोटा स्टॉक जरूर है, 713 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, और आप देखिए प्राइस 170 के आसपास। इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं, लेकिन थोड़ा समझते हैं डिटेल में इस पर्टिकुलर स्टॉक को। देखिए अमाइंस एंड प्लास्टिसाइजर को हमने देखा एंड सारी देखी डिटेल्स। अब देखिए ज्वारी एग्रो केमिकल प्राइस कितना था इसका, 170 के आसपास। अब जरा देखिए अभी रिसेंटली हमने बहुत सारे एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की बात करी थी कि 200 एस एम ए से जब रिजेक्शन होता है तो कितना बेहतरीन तो इस स्टॉक ने एक बेहतरीन मूव तो दिया, लेकिन अब अभी हम थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पे भी देखेंगे। आप देखिए ये ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद एक बेहतरीन पुल बैक आया और सिचुएशन पॉजिटिव, लेकिन अभी तक आप देखोगे तो डेली में हम बुलिश साइकिल में ही हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट आप देखोगे यहाँ पे किस तरीके से कितना टाइम, जब हम जून के टाइम पे इस स्टॉक को आपके सामने लेके आए थे तो एक ज़बरदस्त रैली आई थी, लेकिन उसके बाद कोई खास इसने एक, एक मोमेंटम सा, एक पॉजिटिविटी जिसकी उम्मीद होती है वो दिखाया नहीं। देखिए बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे होते हैं, अगर मैं कहूँ इसको डेढ़ सौ से लेके एक सौ सत्तर की वो रेंज जो है बीस पॉइंट की रेंज है, उसी के अंदर अभी ये ऊपर नीचे हुआ है। कोई एक बड़ा मूव जो है जिसकी उम्मीद है वो नहीं देखने को मिला। आप खुद सोचिए, देखिए ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं, कई स्टॉक्स तो आप देखोगे तो कई गुना बढ़ जा रहे हैं, कई ऊपर बढ़ रहे हैं, देखिए ऐसे भी सिचुएशन है। तो इसीलिए हम आपको कहते हैं कि मार्केट डायनेमिक है। मार्केट क्या है? डायनेमिक। यहाँ पे कोई गारंटी नहीं है। अगर आपको कोई गारंटी दे रहा है तो समझ लेना कितना खतरनाक हो सकता है, यहाँ कोई गारंटी नहीं है यहाँ पे, इसीलिए रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो डायनेमिक नेचर ऑफ मार्केट को जो हमने यहाँ पे बात करी तो रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन जब आप बड़े टाइम फ्रेम की मदद से चलते हो, क्योंकि पेशेंस इंपॉर्टेंट है, क्या है पेशेंस। अब ये देखिए, अब आपको जो हम डेली पर साइकिल अभी देख रहे थे, समझ रहे थे, जब आप यहाँ पे देखोगे तो आपको और अच्छा लगेगा। देखिए आपको लगेगा हाँ यार ये कुछ तो चल रहा है यहाँ पे। तो ये ज्वारी जिसकी बात हम बहुत टाइम से कर रहे हैं, तो ये अभी भी इसकी ना जो स्टेटस है, जो स्टेट है, वो नहीं बदला है। हाँ पेशेंस जरूर इसने टेस्ट किया है आपका, लेकिन जो इसका बुलिश साइकिल जो मैं कहूँगा वीकली पे जिस साइकिल की बात हो रही है वो नहीं बदला। अगर आप देखोगे इसको बहुत टाइम हो गया कंसोलिडेट होते हुए, 2022 से लेके मैं कहूँगा 2023, पूरे के पूरे दो साल, 2022 का एक साल और दूसरा 2023 का एक साल, 2024 स्टार्ट होने को है, एक महीना कुल रह गया। तो ये देखिए दो साल का ये पेशेंस, ठीक है, मार्केट पेशेंस, देखिए पेशेंस बहुत चाहिए, लेकिन उस पेशेंस का जो रिजल्ट होता है, यानी कि इस पेशेंस का रिजल्ट इस तरीके से देखने को मिल जाए तो कितना बढ़िया है। तो अभी चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या सिचुएशन बन रही है, अभी क्या लेवल है। मैं 168 है, हम इसको 170 लेके चलते देखिए, और डीप स्टॉप लॉस तो आपको पता ही है, इमीडिएट यहाँ पे है 140 के आसपास। ये सिचुएशन रिस्क मैनेजमेंट देखिए आपको, वाह। अभी प्राइस एक्शन को और समझेंगे, और ऊपर का जो जोन है, जो लिक्विडिटी जोन है, वो हमारे पास है 600 का लिक्विडिटी जोन। तो चलिए ये देखा हमने, लेकिन यहाँ पे अगर इस प्राइस एक्शन को मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये लिक्विडिटी जोन की तरफ जाएगा, तो होता क्या है, प्राइस, प्राइस जो आ, यहाँ पे किस तरीके से जाता है प्राइस, प्राइस का उम्मीद होता है कि वो इस तरीके से हायर हाई हायर लो बनाता हुआ जाए, एक साथ तो नहीं जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो ये और जहाँ से एक बड़ा फॉल होता है वो हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट टारगेट जोन होता है, जहाँ जहाँ से भी ये बड़े फॉल्स आए हैं, देख रहे हो। तो इसीलिए ये देखिए, अब आप खुद देख सकते हो यहाँ पे जहाँ जहाँ से भी ये बड़े फॉल्स ट्रिगर हुए हैं वो इंपॉर्टेंट टारगेट जोन्स हैं। तो अब आप अलग-अलग टारगेट जोन्स को अगर ध्यान रखो तो देखिए पहला टारगेट जोन देखिए कहाँ कहाँ बड़े फॉल है, ये लेवल ही है देखिए जो रिसेंट हाई है तीस परसेंट का।
उससे ऊपर का ऑलमोस्ट 80% के आसपास का, उससे ऊपर का देखिए ऑलमोस्ट 186% का। तो इस तरीके से लिक्विडिटी एरियाज को टारगेट किया जाता है कि हाँ ये जोन्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट जोन्स है। तो उम्मीद करता हूँ कि हाँ इस वीडियो के माध्यम से आप कुछ ना कुछ सीखे होंगे, कुछ ना कुछ समझे जरूर होंगे, क्योंकि काफ़ी कुछ सीखने को प्राइस एक्शन, प्राइस साइकिल की हम बात करते हैं रेगुलर बेसिस पे प्राइस साइकिल की जब हम बात करते हैं, अलग-अलग टाइम फ्रेम्स को पिक्चर में लेके आते हैं, तो ये टाइम फ्रेम्स हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। तो इसलिए हमेशा प्रैक्टिस के ऊपर ध्यान दीजिए। तो जैसे अभी फिर से मैं आपको लेके चलूंगा, ये देखिए ये अमाइंस एंड प्लास्टिसाइजर है, किस तरीके से इस स्टॉक में करेक्शन रिजॉल्व होता है और एक बेहतरीन तरीके से ये लिक्विडिटी, देखिए मैं आपको बार बार कहता हूँ ना, ये लिक्विडिटी जोन क्या होती है, टारगेट्स होते हैं। ये स्मार्ट मनी पर्सपेक्टिव से जब भी आप सोचते हो तो ये आपके टारगेट एरियाज होते हैं। इस यहाँ पे उम्मीद होती है कंसोलिडेशन करेक्शन देखने को मिल जाए, फिर आगे की तैयारी करेंगे, फिर आगे हम सोचते रहेंगे। अगला देखिए ये, ये इंपॉर्टेंट पार्ट सोवा यहाँ से स्टार्ट होता है और ये लेवल देखिए, और इसका वीडियो भी हमने काफ़ी डिटेल में इसको चर्चा किया था किस तरीके से इसमें आने वाले टाइम पे प्राइस एक्शन इस्टेब्लिश हो सकता है और वो आपको एक मोमेंटम, एक पॉजिटिविटी दे सकता है। और अगेन, अगेन मैं यही कहूँगा, इस तरीके से कॉन्फिडेंस के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और प्रैक्टिस कहाँ से करोगे? प्राइस एक्शन से और अलग-अलग स्टॉक्स के माध्यम से जब प्रैक्टिस होती है तो आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है वीकेंड पे आपके पास टाइम होता है, है ना। तो वीकेंड पे टाइम होता है तो वीकेंड का एक्सरसाइज, डे एंड पे अगर आप टाइम निकालते हो तो डे एंड का एक्सरसाइज। किस तरीके से स्टॉक्स भाग रहे हैं, अगर वो भाग रहे हैं तो किस तरीके का प्राइस एक्शन दिखा रहे हैं, कौन से टाइम फ्रेम पे वो साइकिल्स दिखा रहे हैं, कौन से टाइम फ्रेम पे एक पॉजिटिविटी है, वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो समझ के उनको रिलेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है अपने अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे, क्योंकि एक तो थ्योरी आप कहीं से भी पढ़ लोगे, लेकिन जब आप चीज़ों को पढ़ते हो, जब आप उनको अपने हिसाब से उसको समझने की कोशिश करते हो तो चीज़ें समझना आसान हो जाता है। तो इसलिए कोई भी चीज़ आप पढ़ो कहीं से भी, उसको जब आप प्रैक्टिकली देखोगे तो आप उसको रिलेट कर पाओगे, समझ पाओगे। फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और प्रैक्टिस जरूर कीजिए, सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में मार्केट में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.